असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ अमीर गवरी एक बार फिर से आप सबी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल टॉप हरबर्ड जेमिडी इस पर दोस्तों आज हम इस वीडियो में मुझसे बदबुच ज़ी समस्याओं को दूर करने के लिए एक बहुत ही बहतरीन घरेली उपचार लेकर रहा है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो पर शुरूँ से अंतक बने रहें और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा फाइदा दोस्तों वीडियो की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि कई बार खाने पीने की वज़े से मुझसे बदबुच आती है तो कई बार मुझसे जुड़ी कुछ बिमारियों की वज़े से दोस्तों अगर आपके मुझसे इसमेल आ रही है तो ना कोई आपक संग एक बार फिर से हस बोल सकते हैं दोस्तों मुझसे बद्वू आने के कुछ वज़ा में से एक वज़ा यह भी हो सकता है कि आपका डाइजेस्टर सिस्टम जो पाचन क्रिया वो सही नहीं हो दोस्तों जब आतों में खाना सड़ने लगता है तो यह बद्वू का कराण बन जाता है और कब्ज भी मुझ की बद्वू का कराण हो सकता है इसके अलावा आतों की सड़न पायरिया या फिर दातों मसूडों की किसी बिमारी के चलते भी मुझसे बद्वू आ सकती है मुझे बदबू आना कई लोगों के लिए बहुत बूरा अनुबव हो सकता है दोस्तों मैं आपको बता दू कि कई बार आपको पता भी नहीं होता कि आपके मुझे बदबू आ रही है और लोग आपसे दूरी बनाना ही पसंद करते हैं अगर यहीं बात कोई खुल कर आपसे कह दें तो यह बात सुनकर दोस्तों बहुत ही बुरा लगते हैं दोस्तों बदबू की सम्मेस्या को खतम करने के लिए उसके कारण को जानना बेहादि जरूरी है दोस्तों एक बार कुछ अलग अलग तरह का खाना या फिर कुछ बिमारियां मुह की बदबू का कारण हो सकती है दोस्तों इसकी जनकारी भी आप सभी को मैं बताता चलता हूँ जैसे कि अधिक मसालेदार खाना प्याज, लस्न, अद्रग, लॉंग, काले मिरिच का सेवन मुह की बदबू का वज़य बन सकता है इनका पर्योग कम करें और जब भी करें तब कुली या बरस करके मुह को साफ रख लें दोस्तों अगर आप अधिक समय तक बिना कुछ खाए पी रहते हैं तो भी मुह से बदबू आने का वज़य बन सकता है इसलिए सही समय पर खाना खाना चाहिए और दातों में फसे हुए खाने को हमेसे साफ रखना चाहिए मुह से सूखा पन बना रहना बैक्टेरिया पन अपने के वज़य से बदबू पैदा कर सकता है इसके लिए जरूरी है कि समय समय पर पानी पीते रहें और मौथ फ्रेशनर कर सेवन करते रहें दोस्तों एक वज़य यह भी हो सकता है कि ठीक से पाचन ना होने पर पेट खराब होने के कारण भी मुह से बदबू आ सकती इसके लिए ज़रूरी है कि खाने के कुछ देर वाक करें और फिर पाचक चीजों का सेवन करें सौब, पिपर मिंट, इलाइची, मुलेठी, भूना, जीरा, धनिया, आधी, प्राकिर्तिक, मौथ फ्रेशनर है जिनने खाने के बाद और अन्य समय पर चबाते रहें इसे मुह की बदबू कम होती है दोस्तों मसूडो की बिमारी, सरीर में जींग की कमी या डाइबिटीज के कराण मुह से बदबू आ सकती है इसके लिए जींग से भरफूर चीज़े खाएं और मुह को साफ रखने के लिए समय समय पर कुली करते रहें दोस्तों मुह से बदबू आने का उसे कैसे दूर के जाए उसका एक आसान उपाई यह है कि सर्सों के तेल और नमक से मसाज हर रोज दिन में एक बार सर्सों के तेल में चुटकी भर नमक मिला कर मसूडो की मसाज करने से मसूडे स्वस्त रहते हैं और बदबू पनपने का खत्रा भी कम हो जाता है दोस्तों दोसरा उपाई यह है कि मुह में लांग रखकर चूसने से बदबू में कम होती है और साथ ही दादों के दर्द में भी रामबाड उपाई है सौफ चबाने से भी मुह की दुरगंद को दूर करती है दोस्तों तीसरा है यह है उपाई कि अमरूत की पत्तियां अमरूत की पत्तियां तो आप सभी को बड़े असानी से मिल जाएंगे अमरूत की कॉमल पत्तियां को चबाने से भी मुह की बदबू पल भर में दूर हो जाती है दोस्तों इसी तरह तुल्सी की पतियां भी हैं जिसे चबाने से मुह की बदबू दूर हो जाती है और साथ ही मुह में अगर कोई घाओ है तो तुल्सी के लिए भी फायदे मन्द है दादों की बदबू का इलाज कराने से पहले यह भी तैंकर लेकि बदबू का करण कहीं कोई गंभी बिमारी तो नहीं वरना उपाय से आपकी बदबू तो कम हो जाएगी लेकिन दाद खराब होते रहेंगे और जिस विमारी को रोका जासकता था वो बड़ जायेगा दोस्तों ग्रीन टी के इस्तेमाल से मुह की बदबू को कम किया जा सकता है इससे एंटी बैक्टेरियल कामपोनेंट होते हैं जिससे दुरगंद दूर होती है दोस्तों खूब पानी पिने से मुह फ्रेश रहता है और दात में फसे खाने को तत्व को निकल जाते हैं जिससे मुह में खाना सड़ता नहीं मुह बार बार साफ होता रहता है जिससे बदबू नहीं आती है दोस्तों अनार की छाल भी अनार की छाल को अनार की छिलके को पानी में उबाल कर उस पानी से कुली करने से मुह की बदबू दूर हो जाती है दोस्तों इसी तरह सूखा धनिया भी एक अच्छा मौथ फ्रेशनर है इसे मुँ में रख कर चबाने से मुँ की बदबुच दूर हो जाती है दोस्तों इसी तरह किसी भी उपाय को रोकने से पहले सबसे यह जरूरी है कि आप अपने दातों को दिन में दो बर आच्छी तरह बरस करके साफ करें टंग क्लीनर से जीव को भी साफ करना भी जरूरी है खाने पिने की वज़े से भी जीव पर एक परत जमी जाती है जो बदबुच कारण बन सकता है और साथ में सब्सक्राइब वाला बटन दबाते जाएं तो दस्तों में मिलता हूं आगले नेस्ट वीडियो में किसी और यूनानी मेडिसिन का रिव्यू करते वे जब तक लिए टाटा बाय बाय जैहन